Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम पोस्ट सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, इंसान बोलता है कि गॉड डोमेन को ज़्यादा बड़ी है, हमें उस स्पॉट को फाइंड करने के लिए मुश्किल होगी जहाँ पे वो ड्रिल कर रहे थे नाइन ली रेस के लोग। विहान बोलता है हाँ तुम सही बोल रहे हो। तो एपिसोड नंबर 563 की स्टार्टिंग होती है। विहान बोलता है हमें बस ये चीज़ करनी है कि ऑब्जर्व करना स्पेस में फ्लक्चुएशन कहाँ पे है, अपनी डिवाइन सेंस को यूज करके चलो चलते हैं। बाकी बोलते ठीक है। फिर हमें नाइन ली रेस का इंसान दिखाई देता है, वो बोलते हैं कि जो फोर स्पीड कंसीलमेंट अरे है उसे मैंने सेट कर दिया है। ये जो अरे है ये हमारी प्रेजेंस को कम्प्लीटली छुपा सकता है, हमारी सांस को भी, लाइफ को भी और साउल को भी। लूजा बोलते हैं कि जो फ्लाइंग शिप है ये हमारी तरफ आ रही है। जुआनी क्लैन के साथ होती है लड़की, वो बोलती है मुझे पता नहीं कि अगर ये फ्रेंड्स है या फिर एनिमी है, पर अगर ये एनिमीज होंगे तो मैं इमीडिएटली गॉड डोमेन में एंटर कर जाऊंगी। और वो हंस रही होती है, पर इस बेवकूफ़ को मारो सबसे पहले, किसी काम की नहीं है और ऐसे बेमतलब का बकवास कर रही है। जॉनी क्लैन का लीडर बोलता है अगर मेरे जॉनी क्लैन ने इस रास्ते को चूज किया है तो हम कैसे भाग सकते हैं बिना किसी डिफिकल्टी को फेस किए। ऐसे तो मैं ली जॉन इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ, पर मैं अपना बेस्ट करूंगा। जिनला बोलता है कि आ रहे हैं, हमें शांत रहना है। दूसरा इंसान बोलता है कि जो मेरा अरे है वो किसी भी चीज़ को छुपा सकता है, अगर वो हमें डिस्कवर कर लेंगे फिर भी मतलब आवाज़ से तो कोई लेना देना ही नहीं है, आवाज़ चाहे जितनी मर्जी करो, अगर तुम शाउट भी करोगे उनके ऊपर वो फिर भी हमें नहीं सुन पाएंगे, तो शांति की सांस लो तुम। वो शिप चली होती है आगे आगे। वांगजियान बोलता है, मतलब वीजियान बोलता है कि स्पेस फ्लक्चुएशन आगे, वहाँ चलो, वो ऐसे मूव कर रहे होते हैं। जिला बोलता है जो फ्लाइंग शिप है उसने डायरेक्शन चेंज कर दिया, वो हमारी तरफ आ रही है। दूसरा इंसान बोलता है जो फ्लक्चुएशन आ रही थी स्पेस बैरियर से जिसे हम कर रहे थे पहले, उसके लिए मैंने एक और अरे बना दिया था, पर फिर भी थोड़ी सी स्पेस फ्लक्चुएशन है जो वहां से लीक हो रही है। एल्डेस्ट ब्रदर ऐसा लग रहा है कि इन्होंने स्पेस फ्लक्चुएशन को नोटिस कर लिया, अब हम क्या करें। जिला बोलते चलो पहले इनके एक्शन को ऑब्जर्व करते हैं फिर डिसीजन बनाएंगे। ऐसे ही बेमतलब का अटैक करना, मतलब हरकत करना उन्हें अलार्म कर देगी, उन्हें पता लग जाएगा। फिर जिला सोच रहा होता है जो फ्लाइंग शिप है हमारे पास पास आती रह रही है, मुझे बुरी फीलिंग आ रही है। मैं ये होप कर रहा हूँ कि फ्यूअर का जो अरे है वो उन्हें दूर रखे हमसे, हमें मतलब छुपा के रखे है अरे। फिर हमें आधे घंटे के बाद का सीन दिखाया जाता है, वो शिप पहुंच गई होती है उसी बिल्कुल ही स्पेस उसके पास। वो उतर रहे होते हैं शिप से। एक इंसान बोलता है माय लॉर्ड ऐसा लग रहा है कि कोई भी स्पेस फ्लक्चुएशन नहीं है यहाँ पे। विजियान बोलता है नहीं, मैंने सेंस किया था स्पेस फ्लक्चुएशन को, ऐसा लग रहा है कि ओपोनेंट को कुछ कंसीलमेंट टेक्निक्स आती हैं, तो वो डेफिनेटली यहाँ पे होंगे आसपास, चलो इस एरिया को सर्च करते हैं। नुवर इसकी जो होती है लड़की, वो बोलती है ये तो जॉनन गार्ड्स हैं, शायद ये वही है जिन्हें मतलब जॉनन गार्ड्स ने कॉन्टेक्ट किया होगा अंदर वालों ने। लूशु बोलते तुम कैसे बता सकते हो। नुवर इसकी जो लीडर होती है वो बोलती है जो स्पेस फ्लक्चुएशन है उसे काफी ज्यादा अच्छे तरीके से छुपाया गया था। अगर जो न्यू कमर्स हैं वो बाहर से आए होते और जिन्हें कुछ भी पता नहीं होता गॉड डोमेन का, तो वो ऐसे ही गॉड डोमेन के बैरियर को तोड़ने की कोशिश करते। अगर इन्होंने स्पेस फ्लक्चुएशन को फेल्ट भी कर लिया होता, मतलब फील भी कर लिया होता, वो ये पता नहीं लगाते कि कोई और ट्राई कर रहा था गॉड डोमेन के अंदर घुसने का। शायद ये खुद ही स्पेस फ्लक्चुएशन को ढूंढ रहे हैं, किसी ने उन्हें बताया कि हम ऐसे ही स्पेस बैरियर को तोड़ने की कोशिश कर रहे थे काफी लंबे टाइम से, और ये अब हमें ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। बीजियान ऐसे घूम रहा होता है यहाँ वहाँ और बोलता है कि हाँ यहाँ पे कंसीलमेंट अरे, वो उसे कट कर देता है स्वॉर्ड से और वो आ जाता है मतलब एक पाथ रास्ता टाइप नीचे की तरफ।
एक जुआनन गार्ड बोलते हैं कि जो नाइनली गार्ड्स हैं, इन्होंने खुद ब खुद ही कंसीलमेंट अरे को सेट किया है इस प्लेस में ताकि स्पेस फ्लक्चुएशन को छुपा पाए। उन्होंने पक्का नोटिस कर लिया होगा हमें पहले ही। पर यहाँ पे तो आसपास कोई भी नहीं है, क्या उन्होंने गिव अप कर दिया वो भाग गए है ना? वीजियान बोलते हैं, नहीं, अगर इसे ड्रिल नहीं करेंगे स्पेस बैरियर को तो ये अपने आप को रिपेयर कर देगा। मैं फील कर सकता हूँ कि ट्रेजर्स को यहाँ पे यूज किया गया था ड्रिल करने के लिए। इसका मतलब वो इस प्लेस को छोड़ने की जरा भी नहीं सोच रहे हैं। हमें बस यहीं पे रुकना है। अगर वो वापस नहीं आएंगे तो हम ड्रिल करेंगे और ब्रेक करेंगे स्पेस बैरियर को, फिर हम गॉड डोमेन के अंदर एंटर कर सकते हैं उनके आने से पहले। नोवा रेस की लीडर बोलती है कि इन्हें स्पेस बैरियर के बारे में इतना ज़्यादा पता है, ये हैरानी की बात नहीं कि ज्वानियन गार्ड्स के हेल्पर हैं ये। जिनला बोलता है कि अगर ये हमारे लिए आए हैं तो हमें कोई भी जरूरत नहीं छुपने की, हमारे पास अपर हैंड है फूअर के अरे की वजह से। दूसरा इंसान बोलता है कि तुम चाहते हो हम अटैक करें, मतलब ये वॉर गॉड वाला है शायद। नोवा रेस की लीडर बोलती है कि जो ज्वानियन गार्ड्स हैं उन्हें हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं, उनके और हमारे बीच में कुछ ज़्यादा गैप का स्ट्रेंथ है, तो ये बेस्ट होगा कि जिनलाओ और मैं आगे जाएं और अटैक करें पहले। ज्वानी क्लैन का बोलता है इंसान कि ठीक है, पर अगर सिचुएशन खराब हो जाएगी तो हम भी डेथ तक फाइट करेंगे। जिनलाओ जाता है लूशू के पास और बोलता है कि योर मजेस्टी प्लीज वेट करो, हम तुम्हारी सेफ्टी को बना के रखेंगे। लूशू बोलते कि हाँ ध्यान देना, हम भी अटैक करेंगे अगर जरूरी होगा तो। जिनलाओ बोलते ठीक है योर मजेस्टी। बाकी बोल रहे होते कि जो स्ट्रॉन्गेस्ट है इनमें से, मतलब जिनलाओ बोल रहा होता है कि जो स्ट्रॉन्गेस्ट है इनमें से वो यंग मैन है जिसने हेलमेट डाला हुआ है, मैं इसके साथ डील कर सकता हूँ, बाकी तुम फाइट करो इनसे, मतलब यही है फाइव स्टार नाइली गार्ड। विजियान पहुंच जाता है वहाँ पे स्पेस केव की तरफ और बोलता है कि जोंगलिंग तुम एंटर करो स्पेस चैनल में सिचुएशन को चेक करने के लिए। इंसान बोलता है ठीक है। जिनलाओ बोलता है फोर फोर फिर ऐसे फोर स्पिरिट कंसल्टमेंट अरे को तोड़ देता है। विजियान बोलता है ये ओरा। एक अटैक जा रहा होता है विजियान की तरफ, तब विजियान एक टेल्समैन को आगे की तरफ करता है, उससे ब्लड निकलता है और उस अटैक को वो पूरी तरह से रोक देता है। विजियान ने वो अटैक पकड़ा होता है और बोलता है कि एक वीकलिंग, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मेरे ऊपर ऐसे छुप के अटैक कर रही हो। तभी एक इंसान बोलता है कि माय लॉर्ड मेरी हेल्प करो। जिनलाओ ने वो इंसान पकड़ लिया होता है और उसे वो खत्म कर देता है। जिनलाओ बोलता है कि कोई भी तुम्हें बचा नहीं सकता है। ऐसे फिर जिनलाओ के साइड के लोग अटैक करने लग पड़ते हैं ज्वानन गार्ड्स के ऊपर। ज्वानन गार्ड बोलता है कि तुम कुछ ज्यादा हिम्मत करने वाले हो, ये अमेजिंग है कि कितने ज्यादा पास तुम हमारे छुपे हुए थे। नोवा रेस की लीडर वहाँ पे पीछे होती है और बोलती है कि वो मेरा अटैक, उसमें मेरी फुल स्ट्रेंथ थी, पर इसने इतने ज़्यादा आसानी से ब्लॉक कर दिया, ये तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है जितना मैंने इमेजिन किया था। नोवा रेस की लीडर बोलते जिनलाओ मैं इसे फंसा के रखती हूँ, फिर हम साथ में इसे मिल के मारेंगे। जिनलाओ बोलते ठीक है। नोवा रेस की लीडर अपने रिंग में फंसा देती है विजियान को। विजियान सोच रहे थे हैं ये ओरा तो लॉ ऑफ स्पेस को बाइंड कर रहा है, मैं तो ग्रैंड टेलीपोर्टेशन टेक्निक को यूज नहीं कर पा रहा हूँ। तब जिनलाओ अपने आप को पूरी तरह से एनर्जी से कवर कर लेता है और एक निडल और एक हैमर को लाता है और मारता है उन्हें। एक अटैक जा रहा होता है एनर्जी का विजियान की तरफ और बोलता है अगर तुम मरना चाहते हो तो मैं तुम्हारी इस विश को फुलफिल कर देता हूँ। वो एक ब्लड ड्रॉप को फॉर्म करता है अपने सर के ऊपर और उन दोनों मतलब उस अटैक को डिस्ट्रॉय कर देता है। नोवा रेस की लीडर और जिनलाओ दोनों बोलते हैं मिलके कि सीक्रेट डिवाइन एबिलिटी। विजियान बोलते हैं इंप्रेसिव है कि तुम तुमने मुझे फोर्स कर दिया मेरी सीक्रेट डिवाइन एबिलिटी को यूज करने के लिए सिर्फ एक ही अटैक में। ये जो ड्रॉप है इथरल ब्लड का, ये कुछ ज्यादा प्रीशियस है मेरे लिए, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं तुम्हारे ऊपर यूज करूंगा इस चीज को। नोवा रेस की लीडर सोच रही होती है तो एक्चुअली में इथरल ब्लड है। उस टाइम पे तो मैं भी कुछ ज्यादा ही डिफिकल्ट था, मतलब मेरे लिए भी इसे ऑब्टेन करना एक ड्रॉप को भी। कोई इस चीज को यूज कर रहा है, मतलब किसी ने ये चीज इसे दी है, ये पक्का ही कुछ ज्यादा रिस्पेक्टेड होगा ज्वानन गार्ड्स में, मदर वर्ल्ड में। वो जो होता है ब्लड वो एक क्रिएचर टाइप में फॉर्म हो जाता है और बोलता है कि अब तुमने ड्रॉप ऑफ ब्लड को बाहर निकाल ही दिया है मेरे से, मतलब निकलवा ही दी है, तो मैं तुम्हारे ऊपर यूज कर देता हूँ इसे। वो बोलता है कि जाओ और मार दो इनको। जितना सोच रहा होता है ये जो ब्लड मास है इतना भी आसान नहीं है इससे डील करना, वो अपने आप को एनर्जी से कवर कर लेता है। विजियान बोलता है अब तुम भी, वो अटैक उसकी तरफ भी कर रहा होता है नोवा रेस के लीडर के पास। नोवा रेस के लीडर अपने रिंग से रोक रही होती है स्वॉर्ड को जो कि ब्लड से बनी होती है, और वो पीछे पीछे मूव कर रही होती है। वो सोच रही होती है जो ब्लड स्वॉर्ड है ये तो किसी भी चीज को खराब कर सकता है, जो मेरे सेवन कलर्ड होलो हैं ये भी कुछ ज़्यादा कमजोर बनते जा रहे हैं जैसे जैसे ये एक दूसरे से टकरा रहे हैं, तो मेरे को चेंज करने पड़ रही है रिंग बार बार। विजियान बोलते हैं जो सेवन कलर्ड होलो है ये बेस्ट स्किल है, ये तुम्हारी नोवा रेस की है ना, मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ कि तुम नाइन ली गार्ड्स के साथ क्यों अपने आप को मिक्स कर रहे हो, पर अगर तुम सरेंडर कर दोगे और नाइन ली गार्ड्स के अगेंस्ट हो जाओगे तो मैं तुम्हारी जिंदगी को छोड़ दूंगी, मतलब छोड़ दूंगा। वो अपने बड़े रूप में आ जाती है और बोलती है मेरी लाइफ ये तुम्हारे ऊपर नहीं है डिसाइड करने के लिए। वो विजियान को पंच मारने के लिए आगे की तरफ आ रही होती है। नोवा रेस के लीडर के पंच से विजियान नीचे गिरता है और मतलब घुस ही जाता है जमीन में। वो बोलता है ये ये तो डिसोलेट गॉड बॉडी है, एंशिएंट गॉड कल्टीवेशन मेथड, वो तो काफी लंबे टाइम पहले मदर वर्ल्ड से गायब हो गया था, पर मैं इसे यहाँ पे देख रहा हूँ। नोवा रेस के लीडर एक लेजर टाइप को शूट कर देती है विजियन की तरफ। विजियन सोच रहा होता है ये जो लाइट अब ये निकाल रही है अपनी बॉडी से ये टेन टाइम ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई है पहले से, अगर ये लाइट मेरे को हिट करेगी तो जो मेरी फिजिकल बॉडी है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी। वो अपने आंखों को मतलब ब्लड से कवर कर लेता है और बोलता है ये अकेला तरीका है। वो पता नहीं पूरी तरह से ब्लड में कवर हो जाता है और खत्म हो जाता है वहीं पे ही। वो सोच रहा होता है ऐसे जो ब्लड कोप्स है ये मेरी बॉडी को बचा के रखता है बाहर के डैमेज से, पर एक कुछ ज्यादा ही खतरनाक है मेरे ऊपर भी। हर टाइम अगर मैं इसे यूज करता हूँ तो मेरे को अपने आप को एक बार मारना पड़ता है, फिर मेरे को सीक्रेट मेथड को यूज करना पड़ता है अपने आप को दोबारा जिंदा करने के लिए। ये मेरे को कुछ ज्यादा पुश कर रही है ये वुमेन। नोवा रेस की लीडर बोलती है ये जो टेक्निक तुम यूज कर रहे हो इससे तुम्हें कुछ ज्यादा ही प्राइस पे करना पड़ेगा, चलो देखती हूँ मैं कितना ज्यादा लंबा टाइम लगेगा तुम्हें, तुम कब तक टिकते हो। विजियान फिर से डिस्ट्रॉय हो जाता है और बोलता है कि तुम वुमेन में पक्का तुम्हें खत्म कर दूंगा। वो दोबारा साइड में आ जाता है और बोलता है कि जूजिया तुम क्या कर रहे हो, जल्दी करो। जूजिया बोलता है कि समझ गया हूँ, मेरे को रास्ता फाइंड करना पड़ेगा पहले भागने के लिए, क्योंकि दो लड़कियां उसके पास आ रही होती हैं। लूजा बोलते ही सही नहीं है, जो ज्वानन गार्ड्स हैं वो किसी तरह की स्पेशल टेक्निक को यूज करने की कोशिश कर रहे हैं, जल्दी हेल्प करते हैं, इनके पास अभी कम लोग हैं, अगर वो उनकी शायद सीक्रेट टेक्निक एक्टिवेट हो जाएगी तो मुश्किल हो जाएगी। जॉनी बोलता है कि ठीक है, मतलब जॉनी क्लैन का लीडर हो। तो वो जो इंसान होता है वो उन दोनों लड़कियों को उड़ा देता है। तभी जो वॉरगॉड क्लैन का होता है मतलब लीडर, वो वहां पे आता है और बोलता है कि मैं इसी मोमेंट का इंतजार कर रहा था। वो इंसान एक लेजर को शूट करता है और जिसकी वजह से जो वॉरगॉड क्लैन का इंसान होता है वो मतलब बच जाता है बाल बाल। वो इंसान बोलता है तुम छोटे मोटे कीड़े हो मेरे सामने, तुम सिचुएशन को खराब करने की क्या सोच रहे हो। तभी जिनला वहां पे पहुंच जाता है उसके पास स्वॉर्ड को लेके। वो इंसान बोलता है तुम मजाक कर रहे हो क्या? वो अपनी स्वॉर्ड को फॉर्म करता है ब्लड से और अटैक करने लगा होता है। वो जिनला को पकड़ लेता है और बोलता है कि तुम क्या सोच रहे हो, तुम छुप के मेरे ऊपर अटैक कर सकते हो। वो एक अटैक को करता है और वो अटैक जिनला के आर पार निकल जाता है। वो इंसान हैरान हो जाता है क्योंकि उसको कुछ हो रहा होता है। वो लड़की होती है जॉनी क्लैन की और बोलती है साउल ब्लास्ट हिट हुआ। वो इंसान बोलता है जॉनन गार्ड कि इस तरह का साउल अटैक काम नहीं करेगा मेरे ऊपर, चल क्या रहा है यहाँ पे। अच्छा वो जिंदा वो साउल अटैक था कुछ ऐसा वैसा। विजियान बोलता है कि क्या तुम चुप रहोगे और कुछ करोगे? वो इंसान बोलता है हाँ हाँ ठीक है ठीक है करता हूँ मैं, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं खेलूंगा। वो गायब हो जाता है और एक वो मून लाइट स्लोटर को एक्टिवेट कर देता है। शायद काफी ज्यादा मून क्रिएट हो जाते हैं ऐसे आसमान में।
नुवा रेस के लीडर बोलती है, ये दूसरा इंसान होता है कंसील मतलब अरे वाला, वो बोलता है ये तो स्लोटर पनिशमेंट मूनलाइट है, ये इस चीज को भी अपने साथ लाए हैं। विजियान बोलता है कि इस कोर को, मतलब ये जो कोर है इस अरे का, इसे मेरी तरफ जल्दी शिफ्ट करो। वो इंसान बोलता है ठीक है। वो जो होता है मूनलाइट वो शिफ्ट होता है विजियान की तरफ। वो जो एनर्जी होती है वो विजियान के पास आ रही होती है और बोलती है अब मैं इंचार्ज हूँ। वो अपनी स्वॉर्ड को उस मूनलाइट एनर्जी से कवर कर लेता है और नुवा की तरफ अटैक कर देता है, नुवा रेस के लीडर की तरफ। उसके अटैक से नुवा मतलब वो जो होती है लीडर उसका हाथ कट जाता है, वो ऐसे दर्द से चिल्ला रही होती है और उसका साइज छोटा हो जाता है। विजियान बोलता है कि इस स्वॉर्ड का ना ही कोई लाइट होती है ना ही कोई ओरा होता है, तुम बाय इंस्टिंक्ट इसे डोज कर सकते हो, तुम्हारा रिएक्शन फास्ट था, चलो हम देखते हैं तुम सेकंड स्ट्राइक को कैसे डोज करोगे, मैं तुम्हें सच्ची मुच्ची कुछ ज्यादा एडमायर कर रहा हूँ। तभी एक लड़की जा रही होती है वहां पे उसके पास, विजियान के पास, और बोलती है तुम हमारे लीडर को ऐसे नहीं हार्म कर सकते हो। नुवा रेस की लीडर बोलती है चाजी मत करो ऐसा। विजियान बोलता है कि तुम सिर्फ एक एग हो जो कि पत्थर की तरफ जा रहा बजने के लिए। वो अपनी स्वॉर्ड से स्लैश करता है और वो जो लड़की होती है वो दो हिस्सों में कट जाती है। नुवा रेस की लीडर रोते हुए उसका नाम ले रही होती है। वेल अब कुछ ज्यादा डेथ हो रही है सच बताऊं। विजियान बोलते सैड मत हो, तुम भी इसे जल्दी ज्वाइन करोगे। नुवा रेस की लीडर सोच रही होती है इनविंसिबल पावर कुछ ज्यादा फास्ट है और इसे डिटेक्ट करना भी कुछ ज्यादा मुश्किल है, मैं क्या करूं। वो जो अरे वाला इंसान होता है वो बोलता है कि जो स्लोटर पनिशमेंट मूनलाइट है उसे कुछ ज्यादा ही डिवाइन क्रिस्टल चाहिए सेट करने के लिए, मैं इतने ज्यादा पावरफुल अरे को तोड़ नहीं सकता हूँ। वो एक अरे पे कुछ लिखता है। सो गाइस एपिसोड नंबर 563 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं फिर भी लाइक करो तो शेयर करो दोस्तों साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय।